ऐसे समय में जहां पॉष्टिक प्राकृतिक नुस्खों की खोज लगातार वाराच रही है सेहत का एक खजाना अक्सर हमारी पेंट्री में ही अंदेखा पड़ा रहता है कद्दू के बीज अक्सर हेलोवीन जैको लालटेन के साथ फेंक दिये जाने वाले ये छोटे बीज पुरुषों की सबसे बड़ी चिंताओं में से एक प्रोस्टेट स्वास्थ है लड़ने में बहुत काम आते है ये बस एक नाश्ता नहीं है नहीं है ये एक आम चुनौती के खिलाफ प्रकृति के हथियार का इस्तिमाल करने जैसा है ये निबंध आम उपभोग की परतों को हटाता है और इन साधारन बीजों के भीतर्चे पे असाधारन लाबो को प्रकट करता है खास कर प्रोस्टेट स्वस्थिसे संबंधित जैसे जैसे हम वैग्यानिक समर्थन को समझेंगे और प्रत्यक्ष अनुभव सुनेंगे आप देखेंगे कि कद्दू के बीजों को अपने आहार में शामिल करना नकेवल उचित है बलकि जरूरी है कद्दू के बीज या पेपिटास नकेवल स्वादिष्ट होते हैं बलकि पोशक तत्वों का खजाना भी है ये मैगनीशियम, जिंक और फैटी एसिड से भरपूर होते हैं जो कोशिका वृद्धि, प्रतिरक्षा कार्य और उर्जा उत्पादन सहित शारिरिक कार्यों के लिए जरूरी है इसके अलावा इन बीजों में प्रोटीन और फाइबर के अच्छी मात्रा होती है जो उन्हें उर्जा के स्तर को बनाए रखने और पाचन स्वास्थे में सहायता के लिए एक बहतरीन नाश्टा बनाती है प्रोस्टेट स्वास्थे के संदर्व में कद्दू के बीजों में पाया जाने वाला उच्छ जिंक अंश विशेश रूप से महत्वपून है जिंक प्रोस्टेट के कारे और स्वास्थे में महत्वपून भूमिका निभाता है और इसकी कमी अकसर प्रोस्टेट गरंथी में समस्याओं से जुड़ी होती है आवशक पोशक तत्रों का इतना व्यापक स्पेक्टर्म प्रदान करके, कद्दु के बीज न केवल सामान में स्वास्थे के लिए, बलकि प्रोस्टेट के लिए लक्षित लाभों के लिए एक ठोस आधार प्रदान करते हैं लोग्चिकित्सा में कद्दू के बीजों को लंबे समय से मूत्र संबंधी समस्याओं को कम करने और प्रोस्टेट स्वास्थियों में सुधार के लिए उनकी क्षमता के लिए समर्थन दिया जाता रहा है यह संबंध केवल किस्से कहानियों तक ही सीनित नहीं है यह उनकी पॉष्टिक संरचना में गहराई से नहीं थे बीजों में फाइटोस्टेरॉल और एंटियो एक्सिडेंट जैसे यॉगिक होते हैं जो प्रोस्टेट कोशिकाओं के विकास को कम करने के लिए जाने जाते हैं संभावित रूप से सॉम्य प्रोस्टेटिक हाइपरप्लासिया बी पी एच जैसी स्थितियों को दूर रखते हैं यह पोशक तत्व प्रोस्टेट के आकार को नियंतृत करने और सुजन को कम करने में मदद करते हैं जो प्रोस्टेट स्वास्थे और कारिक को बनाए रखन करने में महतुपोन हैं इसी तरह कद्दू के बीजों में उच्च ओमेगा तीन फैटी एसिड सामगरी शरीर में सुजन को नियंतृत करने में एक आवश्यक हुमिका निभाती है जिसमें प्रोस्टेट भी शामिल है इन तंत्रों के माध्यम से कद्दू के बीज न केवल ए अनुसंधान का एक बड़ा हिस्सा प्रोस्टेट स्वास्थे के लिए कद्दू के बीजों के लाभों को रिखांकित करता है अध्यानों से संकेत मिलता है कि कद्दू के बीजों के सेवन से प्रोस्टेट व्रिद्ध से जुड़े लक्षणों में कमी आ सकती है जैसे कि बार बार पेशाब आना खासकर रात में और पेशाब का कमजोर प्रवाह 2015 के एक एतिहासिक अध्यान में बीपिएच वाले पुरुशों के समूह ने 6 महीने तक अपने दैनिक आहार में कद्दू के बीजों को शामिल करने के बाद रात में बातरूम जाने की संख्या में काफी कमी का अनुभव किया इसके अलावा प्रयोक शाला अध्यानों से पता चला है कि कद्दू के बीजों से निकाला गया तेल प्रोस्टेट कैंसर कोशिकाओं के विकास को रोकता है ये निशकर्ष नकेवल प्रॉस्टेट स्वास्थ्य के प्रबंधन में कद्दू के वीजों की प्रभाव शीलता की पुष्टी करते हैं, बलकि अधिक गंभीर प्रॉस्टेट कुरॉसा को रोकने में उनकी क्षमता को भी उजागर करते हैं जबकि वैज्ञानिक शोद कद्दू के बीजों के लाभों का ठोस प्रमान प्रदान करते हैं व्यक्तिगत किस्से और केस्ट टडीन लाभों को जीवन्त करते हैं उदाहरन के लिए वर्मॉंट के एक 58 वर्षी ये शिक्षक जॉन ने साज़ा किया कि कैसे अपने अहार में रोजाना मुठी भर कद्दू के बीजों को शामिल करने से उनके मूत्र पत के लक्षणों में काफी सुधार हुआ जॉन मुझे पहले तो संदे हुआ लेकिन फर्क नजर आ रहा था एक और मामला मार्क का है जो एक सेवा निवर्ट इंजीनियर है जिन्होंने कई वर्षों तक सॉम्य प्रोस्टेटिक हाईपरप्लासिया से पीडित रहने के बाद अपनी उपचार योजना के हिस्से के रूप में कद्दू के बीजों का रुख किया इस आहार परिवर्टन के छेह महीने बाद उनके लक्षन उस हद तक कम हो गए थे जहां उनके जीवन की गुनवत्ता में उनलेखनी रूप से सुधार हुआ था ये कहानियां और नगेवल वैज्ञानिक आंकडों को मानवीय बनाती है बलकि साधारन आहार परिवर्टनों के व्यावहरिक लाभों को भी रेखांकित करती है जॉन और मार्क जैसे व्यक्तियों के सकारात्मक अनुभव प्रोस्टेट स्वास्थे के प्रबंधन में कद्दू के बीजों की प्रभाव शीलता के लिए सम्मोहग प्रमान प्रदान करते हैं कद्दू के बीजों को अपने आहार में शामिल करना आसान और बहमुखी दोना है इन बीजों का आनंद कच्चा, भुना हुआ या पीस कर आठे के रूप में लिया जा सकता है यह सला, दही, स्मूदी और यहां तक की बेक्ट सामान में भी एक बेहतरीन अधिरिक्त बनाते हैं एक कुरकुरे बनावट और अख्रोर जैसा स्वाद बुदान करते हैं जो लोग विशेश रूप से प्रोस्टेट स्वास्थे को बढ़ाना चाहते हैं उनके लिए रोजाना लगभग 30 ग्राम कद्दू के बीच खाने की सलाह दी जाती है इसे आसानी से अपने सुबह के नाश्टे के अनाज के उपर छिड़क कर या अपने दोपहर के नाश्टे में शामिल करके प्राप्त किया जा सकता है इसके अलावा कद्दू के बीच का तेल उप्धोक का एक और शक्तिशाली होता है जो प्रॉस्टेट स्वास्थे के लिए फाइदेमन्द पोशक तत्रों की एक केंद्रित खुराक प्रदान करते है प्रति दिन एक बड़ा चम्मच कद्दू के बीच का तेल, सलाद के उपर छिड़का हुआ या स्मूदी में मिलाकर एक प्रभावी पोशन पूरक के रूप में काम कर सकता है जबकि कद्दू के बीच आमतोर पर खाने के लिए सुरक्षित होते हैं इन में शक्तिशाली पदार्थ होते हैं जो कुछ दवाओं या स्वास्थिस्थितियों के साथ परस्पर क्रिया कर सकते हैं उदाहरण के लिए इनकी उच्च फाइवर सामग्री के कारण अत्यधिक खाने से गैस्ट्रो इंटस्टाइनल असुधा या सुजन हो सकती है मूत्रवर्धक या मधुमे विरोधी दवा लेने वाले व्यक्तियों को भी अपने आहार में कद्दू के बीजों की महत्वपून मात्रा को शामिल करने से पहले हैं एक स्वास्थ्य सेवा प्रदाता से परामर्श लेना चाहिए क्योंकि बीजों में मूत्रवर्धक और ग्लुकोज विनियमन गुर्ण होते हैं इन अंतहक्रियाओं को समझना और कम मात्रा से शुरू करने से किसी भी प्रतिकूल प्रभाव को कम करने में मदद मिल सकती है यह सुनिश्चित करते हुए कि कद्दू के बीज आपके आहार में लाबकारी रूप से एकी कृत हों तुलनात्मत विश्लेशं कद्दू के बीज बनाम अन्य प्रोस्टेट पूरक प्रोस्टेट स्वास्थे के लिए अन्य लोप्रिय पूरक आहार जैसे सौ पालमिटो और बीटा सिटोस्टिरॉल की तुलना में कद्दू के बीज अपनी पकड़ बनाए हुए कई पूरक आहारों के विप्रीत कद्दू के बीज अतिरिक्त पोशन लाभूं की एक विस्तरा अकसत पिष्टान और श्रंखला प्रदान करते हैं, जैसे कि उच्छ स्तर के मैगनेशियम और प्रोटीन, जब कि अन्य पूरक आहार प्रोस्टेट के लिए फाइदेमंद विश अधिक केंद्रेत रूप प्रदान कर सकते हैं, जो लक्षित प्रोस्टेट लाभूं के अलावा समग्र स्वास्थिय का समर्थन करते हैं, ये कद्दू के बीजों को एक व्यापक अहार विकल्प बनाता है, न केवल उन लोगों के लिए जो प्रोस्टेट स्वास्थिय को बनाए रखना चाहते हैं बलकि पोशक तत्यों से भरपूर पूरक की तलाश करने वाले किसी भी व्यक्ति पोड़े हैं विशेशज जराय और सिफारिश पोशन विशेशज और स्वास्थय सेवा प्रदाता तेजी से कद्दू के बीजों के लाभों को पहचान रहे हैं एक प्रसिद्ध आहार विशेशज जड़ा हेलन बॉंड का सुझाव है कि कद्दू के बीज संतुलित आहार के लिए एक शांदार अधिरिक्त हैं जो कई तरह के पोशकतत रुप्रदान करते हैं जो न केवल प्रोस्टेट स्वास्थय बलकि सामान्य स्वास्थय का भी समर्थन करते हैं विशेश शग्य कद्दू के बीजों को संतुलित आहार के हिस्से के रूप में शामिल करने की सवाहत हैं जिसमें विभिन नपकार के फल, सबजियां और साबुद अनाज शामिल हैं यह दृष्टिकोंड सुनिश्चित करता है कि आपको इश्टितम स्वास्थय के लिए आवश्यक पोशक तत्वों का एक व्यापक स्पेक्ट्रम प्राप्त हो स्वास्थय पेशेवरों द्वारा समर्थन कद्दू के बीजों के लाभों में एक आधिकारिक परत जोगता है एक स्वस्थ आहार व्यवस्था में उनकी भूंका को मजबूख करता है उपभूकता संशयवाद को संबुधित करना अकसर पीछे जाने वाले प्रश्ट सम्मोहक साक्ष के बावदूद कुछ उपभूकता प्रोस्टेट स्वास्थि के लिए कद्दू के बीजों की प्रभाव शीलता के बारे में संशय में कि यहां कुछ सामान्य प्रश्णों के उपतर दिये गए हैं कद्दू के बीज खाने से मुझे प्रोस्टेट स्वास्थि में कितनी जल्दी सुधार दिखाई दे सकता है सुधार व्यक्तिकत स्वास्थि स्थितियों के आधार पर भिन में हो सकते हैं लेकिन आम तोर पर लगभग तीन से छह महीनों तक लगातार सेवन के बाद ध्यान देने योग दिया अंतर की उभीत की जा सकती है क्या रोजाना कद्दू के बीज खाने से कोई जोखिम जुड़ा है ज्यादातर लोगों के लिए कद्दू के बीज रोजाना खाने के लिए सुरक्षित होती है अलांकि किसी भी भोजन की तरह सैयम महतुपूर्ण है और विशिष्ट चिकित्सिय स्थित्यों वाले व्यक्तियों को स्वास्थ्य सेवा प्रदाता से परामर्श लेना चाहिए क्या कद्दू के बीज मेरी वर्तमान प्रोस्टेट दवा की जगह ले सकते हैं जबकि कद्दू के बीज आपके आहार के पूरक हो सकते हैं और संभवता कुछ लक्षणों को कम कर सकते हैं उन्हें पेशेवर परामर्श के बिना आपके स्वास्थि स्वास्थि सेवा प्रदाता द्वारा में अधारित दवाओं को प्रतिस्थात नहीं करना चाहिए इन सवालों के जवाब देने से संशयवाद को कम करने और अधिक से अधिक व्यक्तियों को प्रॉस्टेट स्वास्थि को बनाए रखने के लिए अपनी आहार येजना के हिस्से के रूप में कद्दू के बीजों पर एक फाल करने के लिए पूपसाहिद करने में अड़ भने सेला है। मात्रा निर्धारित करना और उन तंत्रों को समझना है जिनके द्वारा वे प्रोस्टेट और समग्र स्वास्थे को प्रभावित करते हैं वर्तमान अध्ययन कद्दू के बीज के सेवन के जिनॉमिक प्रभावों और सूजन मौडूलन और कैंसर की रोक्थाम में उनकी भूमिका पर ध्यान केंद्रित कर रहे हैं इसके अतिरिक्त, स्वास्ते के अन्निक शेत्रों, जैसे देमानसिक स्वास्च परापरों, उनके प्रभावों में रुची बरहाच रही है, जैसे जैसे शोध का विस्तार होगा, समझ का दाइरह, अधिक लक्षित आहार संबंधिया अनुशनसाओं और संभावित रूप से, चिकित सवचार में कद्दू के बीजों के नए अनुप्रयोगों को सक्षम करेगा। कद्दू के उप्योग को अधिक्तम करने में मदद मिलती है। आर्थिक रूप से कद्दू के बीजों की ब्रहती मांग स्थानिय क्रिशिक क्षेत्रों को बढ़ावा दे सकते हैं, खासकर उन क्षेत्रों में जहां कद्दू बड़े पैमाने पर उगाए जाते हैं। इस से ग्रामियन क्षेत्रों में अधिक टिकाव कृष्पधितियों और आर्थिक विकास हो सकता है। इस प्रकार कद्दू के बीजों का सेवन अधिक टिकाव और आर्थिक रूप से लापकारी कृष्मॉडल का समर्थन करता है। अंतिम विचार कद्दू के बीजों के लिए मामला बनाना। साधरन कद्दू का बीज केवल एक मौसमी दावत या हैलोवीन उत्सव का एक त्यागा हुआ उपोत्पाद नहीं है। जैसा कि इस निबंध में बताया गया है कद्दू के बीज एक पोशन खदान है जो प्रोस्टेट स्वास्थे और उससे आगे के लिए महत्पूर्ण लाप प्रदान करते हैं। वैज्यानिक शोध और वास्तविक जीवन के केस स्टड़ी द्वारा समर्थित उनका सम्रिद्ध पोशक तत्व प्रोफाइल आहार में उनके नियमित समावेशन के लिए एक सम्मोहक मामना बनाता है। ये नकेवल प्रोस्टेट स्वास्त्य को बनाये रखने का एक प्राकृतिक और सुलब साधन प्रदान करते हैं। बलकि समग्र स्वास्त्य और टिकाव आहार संबंधी आदतों में भी योगदान करते हैं। जैसे जैसे हम इन शक्तिशाली बीजों के बारे में और अधिक खोज करते हैं। आईए उनके क्रंच को नकिवल बहतर स्वास्त्य के लिए बलकि इस बात की बहतर समझ के लिए नेत्रित्व करने दें कि प्राकृतिक खाद्यपदार्थ हमारे स्वास्त्य के लिए कितने महत्वपून हैं। संग्षेप में चाहे आप अपने प्रोस्टेट स्वास्थे को अनुकूलित करना चाह रहे हो या बस अपने आहार को सम्रिद्ध करना चाह रहे हो कद्दू के बीज आपके पोशन शस्त्रागार के लिए एक योग्यात रिखता है आईए हम इन छोटे लेकिन शक्तिशाली बीजों की शक्ति को कम ना लखें कद्दू के बीजों से प्रोस्टेट स्वास्थे को अनुलॉक करें